बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आफिया। आप देख रहे हैं Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बनी muradabadi biryani। इसको मुरादाबादी पुलाव भी कहते हैं। बहुत मज़े की बनती है। तो रेसिपी आप लोगों ने पूरी देखनी है ताकि कोई भी स्टेप आप लोगों से मिस ना हो। जब आप घर पे ट्राई करें तो आपकी रेसिपी भी बिल्कुल ठीक बने। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले चिकन को मैरिनेट करेंगे। चिकन ली है मैंने वन के जी बड़े साइज़ की बोटियाँ करवाई हैं इसकी। तो इसमें डालूँगी मैं दो खाने के चम्मच अदरक लहसुन का। ये देखिए, ये चला गया। अब इसमें मैं डालूँगी 200 ग्राम दही है मेरे पास, इसको अच्छी तरह फेंट कर ये शामिल करेंगे इसमें। ये देखिए, ये हो गया। अब ये सारी इसमें डाल देते हैं। इसी के साथ मैं कुछ दूसरे मसाले शामिल कर लेती हूँ। खड़े मसाले हैं मेरे पास, गरम मसाला खड़ा दो खाने के चम्मच, इसमें जायफल, जवतरी, लौंग, बड़ी इलायची, दालचीनी, तेज़पत्ता, बाबियान का फूल, ज़ीरा, काली मिर्च, ये सारी चीज़ें मिला के दो खाने के चम्मच बने हैं और इसको शामिल कर देंगे। अब इसमें मैं शामिल करूँगी ग्रीन चिली पेस्ट दो खाने के चम्मच, बारह से पंद्रह हरी मिर्चें ली, इनको थोड़े से पानी के साथ पीस लिया तो दो खाने के चम्मच भर के बनी है ये। इसी के साथ मैं शामिल करूँगी नमक एक खाने का चम्मच, नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी ले सकते हैं। इसी के साथ शामिल करेंगे कुटी लाल मिर्च एक खाने का चम्मच, हल्दी आधा चाय का चम्मच, पिसा धनिया एक खाने का चम्मच। ये चला गया। अब इसको अच्छी तरह एक दफ़ा मिक्स कर लेते हैं। ये देखें ये कितना अच्छा सा मिक्स हो रहा है। अब इसको ढक के रख देंगे कम से कम तीस मिनट के लिए। चलिए अब शुरू करते हैं। प्याज को ब्राउन कर लेते हैं। एक खुले साइज़ का बर्तन लिया, इसमें डाला मैंने एक कप कुकिंग ऑयल। इसी के साथ दो बड़े साइज़ के प्याज थे मैंने इनको बारीक स्लाइस कर लिए, एक कप बना, ये शामिल कर देंगे इसमें। एक दफ़ा मिक्स करते हैं। हाई फ्लेम पे इसको फ्राई करना है। ये देखें ये हो रहा है। अब इसको इतना फ्राई करेंगे लाइट ब्राउन कलर का हो जाइए। ये देखें ये माशाल्लाह कितना अच्छा सा हमारा प्याज ब्राउन हो चुका है। अब एक दफ़ा मिक्स करते हैं। जो चिकन मैरिनेट करके रखी हुई थी ये इसमें शामिल कर देती हूँ मैं। ये देखें ये चलेगी। एक दफ़ा मिक्स करके जो बॉल में मसाला रह गया वो भी स्पैचुला की मदद से सारा साफ करके इसी में शामिल कर देंगे। अभी हाई फ्लेम पे पकाएंगे इसको कम से कम पाँच मिनट के लिए ताकि चिकन का अपना पानी ख़त्म हो जाए और कच्चापन ख़त्म हो जाए, इसका वाइट कलर से पिंक कलर में हो जाए। ये देखिए माशाल्लाह से कितना अच्छा सा मसाला हमारा तैयार हो रहा है। अब इसमें मैं शामिल करूँगी चार से पाँच हरी वाली मिर्चें, तीन से चार आलू बुखारे और दस से पंद्रह पत्तियाँ पुदीने की। ये शामिल करके एक, एक दफ़ा अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मीडियम फ्लेम पे मैं भी काम कर रही हूँ।
अब इसे ढक के रखेंगे पाँच मिनट के लिए ताकि चिकन थोड़ी सी पक जाए और इसका कच्चापन भी ख़त्म हो जाए। चेक करते हैं। ये देखिए माशाल्लाह से दही का इसमें अभी पानी शामिल नहीं किया, दही के पानी में और चिकन के पानी में ही काफ़ी हद तक हमारी चिकन गल चुकी है। ये देखिए माशाल्लाह, अब तीन से चार मिनट के लिए मज़ीद हाई फ्लेम पे मैं इसे भून लूँगी अच्छी तरह। ये देखिए माशाल्लाह से हमारी चिकन भून रही है। अब इसमें मैं शामिल कर दूँगी तीन गिलास पानी। ढाई गिलास मेरे पास चावल हैं, इनको पंद्रह मिनट पहले से भिगो के रखा हुआ है। इसी के हिसाब से तीन गिलास पानी बिल्कुल सही रहेगा। ये चला गया। अब इसे एक दफ़ा मिक्स करते हैं। ये देखिए, अब मैं इसे ढक के रख दूँगी अठारह से बीस मिनट के लिए ताकि अच्छी तरह चिकन पक जाए। चलिए अठारह मिनट हो गए, हम चेक करते हैं। देखिए माशाल्लाह कितनी अच्छी सी हमारी चिकन पक चुकी है और पानी भी पकना शुरू हो गया है। अब एक दफ़ा चम्मच चलाएंगे इसमें और जो चावल भिगो के रखे हुए हैं पहले से, ये शामिल कर देंगे इसमें। ये देखें कितने अच्छे से चावल भिगे हुए हैं हमारे। अब ये सारे शामिल करके हल्के हाथ से चम्मच चलाएंगे एक दफ़ा इसमें। चावल डालने के बाद बहुत तेज़ तेज़ आप चम्मच ना चलाया करें, चावल टूट जाते हैं। ये हो गया। अब इसे ढक के रखूँगी मैं छः से सात मिनट के लिए हाई फ्लेम पे, ताकि इसका थोड़ा सा पानी खुश्क हो जाए, चावल भी काफ़ी हद तक पक जाए हमारे। ये देखिए माशाल्लाह से चावल काफ़ी पक चुके हैं और पानी भी खुश्क हो गया इसमें। अब एक दफ़ा मिक्स किया। अब इसके ऊपर डालेंगे बारीक कटा धनिया, आधा चाय, आधा कप है मेरे पास, ये डाल दे देंगे। इसी के साथ सौंफ है पिसी हुई मेरे पास, आधा चाय का चम्मच, ये छिड़क देंगे सारी इसके ऊपर। इससे बड़ी अच्छी सी खुशबू आती है, इसलिए ये जाएगी इसमें। अब जर्दे का रंग है मेरे पास वन पिंच, इसको एक खाने के चम्मच पानी में घोल के रखा हुआ था, ये डाल देंगे इसके ऊपर। इसी के साथ केवड़ा एसेंस है मेरे पास, ये शामिल कर देंगे एक खाने का चम्मच और इसे ढक के दम पे रखेंगे अठारह से बीस मिनट के लिए हल्की आंच पे। ये देखें माशाल्लाह कितना अच्छा सा दम आ चुका है इसे। अब चेक कर लेते हैं। ये देखें माशाल्लाह से कितने खिले खिले से हमारे चावल तैयार हुए, इतनी मज़े की खुशबू आ रही है। ये कराची में बहुत मशहूर बिरयानी है, आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करनी है। आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। ये देखिए माशाल्लाह से कितनी अच्छी सी हमारा muradabadi biryani तैयार हो चुकी है। अब इसे डिश आउट कर लेते हैं। ये देखिए माशाल्लाह से बहुत मज़ेदार तैयार हुई है। आप लोगों ने रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है। रेसिपी पसंद आए दोस्तों में, फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी रेसिपी कैसे बनी। लुकिंग वाइज देखें कितनी खूबसूरत है और मज़ेदार, तो इतनी इतनी मज़े की खुशबू आई है दम खोलते साथ, जैसे देग अभी खोली है। आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना। देखें बहुत मज़े की चटपटी से ये बिरयानी तैयार होती है। इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। इंशाल्लाह मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।